मैंने देखा कि इस कार्यक्रम की शुरुआत में आपने जिस मंत्र का जाप किया था, वो दूसरे मंत्रों से अलग था। क्या आप हमें बता सकते हैं कि क्या इस मंत्र का कोई अर्थ है और इन मंत्रों में क्या फ़र्क है?
देखिए, हमें इसे समझना चाहिए कि मंत्र जैसी एक चीज़ होती है, ठीक है?
There is something called as a mantra.
मंत्र मतलब हम इसे एक शुद्ध ध्वनि कहते हैं।
Mantra means we say it's a pure sound.
एक ध्वनि शुद्ध क्यों है और दूसरी क्यों नहीं, बात वो नहीं है।
Why is one sound pure, another is not? Not like that.
मेरा मतलब है कि मंत्र की ध्वनि महत्वपूर्ण है,
That is, mantra is significant for the sound of it, not for the meaning of it.
न कि मंत्र का अर्थ।
Meaning exists only in your psychological space.
अर्थ केवल आपके मानसिक स्तर पर मौजूद है।
There is no meaning anywhere in the universe except the human mind.
इंसानी मन को छोड़कर ब्रह्मांड में कहीं भी कोई अर्थ नहीं है, पर ध्वनि है, क्योंकि ध्वनि एक गूंज या कंपन है।
But there is sound, because sound is a reverberation.
और आज आधुनिक विज्ञान इस बारे में बात कर रहा है कि कोई पदार्थ नहीं है, हर चीज एक गूंज है, यानी बस ऊर्जा कंपित हो रही है।
And today modern science is talking about how there is no matter, everything is reverberation, energy reverberating.
तो ध्वनि ब्रह्मांड का एक सच है।
So sound is an existential reality. Meaning is a psychological thing.
अर्थ एक मानसिक रचना है।
Most of the, uh, I mean, expert, I've not read those things, I've not studied anything.
ज्यादातर मतलब विशेषज्ञ वो हैं, मैंने उन चीजों को नहीं पढ़ा है, मैंने कुछ भी पढ़ा नहीं है, लेकिन मूल रूप से पूर्व में सीखने की पद्धतियों के रूप में जो भेंट किया जा रहा है, मोटे तौर पर उसका मर्म है ध्वनि का प्रभाव।
But essentially, the essence of what is offered in the Eastern learning is largely the impact of sound. How?
कैसे? क्योंकि सृष्टि को ध्वनियों के एक जटिल मेल के रूप में देखा जाता है
Because creation is seen as a complex amalgamation of sounds. And certain sounds are key sounds.
और कुछ ध्वनियां चाबी की तरह हैं।
And when I say a key, suppose you're locked in this room and I give you a key, key to freedom.
चाबी यानी मान लीजिए कि आप इस कमरे में बंद हैं और मैं आपको एक चाबी देता हूं, आज़ादी की चाबी, पर आपने चाबी को देखा और आपके पास चाबी की कोई समझ ही नहीं है।
You saw this, you have no concept of key in your mind.
आपने उसे अपने कानों में डाला और घुमाया, आपने ये किया, उसे दीवार में घुसाया, पर कुछ नहीं हुआ।
You put it in your ears and turned it, you did this, you tried to stick it in the wall, this, that, it doesn't work.
सिर्फ अगर आप उसे उस खास छेद में डालते हैं और उसे एक खास तरीके से घुमाते हैं, वो आपके लिए एक दुनिया खोल देती है।
Only if you put it into that particular hole and turn it in a particular way, it opens up a world for you.
तो कोई भी मंत्र अपनी ध्वनि की वजह से महत्वपूर्ण है।
So mantra is significant for its sound.
अर्थ एक मानसिक और सामाजिक रचना है।
Meaning is a psychological and social thing. Meaning is meaningless, really, but sound exists.
अर्थ वास्तव में अर्थहीन है, पर ध्वनि मौजूद है।
So, the science of using the sound to create certain atmosphere within yourself and around you is what it is about.
ये एक विज्ञान है जिसमें हम ध्वनि के इस्तेमाल से अपने अंदर और आसपास एक तरह का माहौल बनाते हैं।
Meaning is made up by us.
अर्थ तो बस हम खुद ही गढ़ते हैं।